हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फुल ट्यूटोरियल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक डिज़ाइनर ब्लाउज़ का, साथ ही इसमें डिज़ाइनर पफ स्लीव्स भी रहेगी। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरे फुल ट्यूटोरियल पसंद आते हैं, क्योंकि काफ़ी दिनों से बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि दीदी आप पूरा पूरा ट्यूटोरियल मतलब कि फ्रंट और बैक पार्ट का दोनों का वीडियो शेयर करें। मैं बीच बीच में कोशिश करूँगी आप लोगों के लिए इस तरीके के फुल ट्यूटोरियल अपलोड करूं। पर उससे पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी, अगर आपको मेरे ट्यूटोरियल पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करना आप बिल्कुल ना भूलें। वीडियो लाइक करते हैं तो लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने का। तो चलिए मैं यहाँ पर वीडियो शुरू करती हूँ और आपको एक डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनाना बताती हूँ। अगर आपको इस तरीके का वीडियो पसंद आता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आगे और वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूँ जिसमें कटिंग और Stitching सिंपल हो और बनाने में ये इजी हो और दिखने में ये डिज़ाइनर हो। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ इस ब्लाउज़ को बनाने के लिए मैंने कितना फैब्रिक लिया है। थर्टी फोर साइज़ का मैं यहाँ पर ब्लाउज़ बना रही हूँ। मेन फैब्रिक बड़े अर्ज का लिया है डेढ़ मीटर का। अस्सी सेंटीमीटर मैंने लिया है अस्तर का कपड़ा। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लीजिएगा, पर आपको इस ब्लाउज़ के लिए डेढ़ मीटर कम से कम कपड़ा चाहिए। ये प्रॉब्लम ब्लाउज़ है और बहुत ही सुंदर ये ब्लाउज़ बनता है। अस्तर का कपड़ा कम भी लेंगे तो चलेगा, पर मेन फैब्रिक आपको ज़्यादा लेना है। अस्तर सिर्फ इसमें चोली वाले पार्ट पर ही लगेगा। आप इसे प्रिंसेस कट और फोर टक्स दोनों बेल्ट ब्लाउज़ पर भी बना सकते हैं। तो कटिंग आप अपनी पसंद से कीजिएगा। मैं यहाँ पर सिंपल वन टक्स पे इसका कटिंग कर रही हूँ। इसमें मैं मेजरमेंट लूँगी बोट नेक का, तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग चैनल पर अपलोड है चार्ट, आप देखकर उसमें से नाप चेक करके लीजिएगा। मैं यहाँ पर थर्टी फोर साइज़ का बना रही हूँ, चौंतीस साइज़ का। शोल्डर आर्म होल रखी है मैंने सात इंच और ये ब्लाउज़ आप टॉप के जैसा भी पहन सकते हैं और इसमें थोड़ा ये होता है जैकेट पैटर्न पर, तो इसे आप आधा इंच लूज़ करके भी लेंगे तो चलेगा। फिटिंग में पहनते हैं तो फिटिंग वाला ही नाप लीजिएगा। मैं इसे आधा इंच लूज़ करके बना रही हूँ, चेस्ट से भी और कमर पे से भी। तो मैंने थर्टी फोर साइज़ में यहाँ पर मेजरमेंट रखा है छत्तीस साइज़ का। यहाँ पर देखिए शोल्डर आर्मोल थर्टी फोर साइज़ के अकॉर्डिंग ही लिए हैं। चेस्ट और वेस्ट में आधा इंच का मैंने इसमें लूजिंग दिया है। तो यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग ले लिया है मैंने नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। मार्जिन आप दो इंच भी ले सकते हैं। नीचे अट्ठाईस इंच कमर है, उसका चौथा भाग लिया है, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर के प्लेट्स के लिए। आधा इंच मैंने शोल्डर को डाउन रखा है। तो यहाँ पर मेजरमेंट लेने के बाद हमने इसे कट कर लेना है इस तरीके से। शोल्डर को भी डाउन कर लेंगे। तो ये बैक पार्ट का कटिंग कट कर लिया है मैंने।
सबसे पहले मैंने बैक पार्ट को कट किया है, इसके बाद मैं फ्रंट पार्ट कटिंग कर रही हूँ। फ्रंट पार्ट में ओपन तरफ से करूँगी। ओपन साइड से मैंने कपड़े को यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लिया है। इस ब्लाउज़ को आप चाहें तो बैक ओपन भी बना सकते हैं। आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है हाई हुक की पट्टी के लिए। देखिए कंफ्यूज नहीं होना है आपको। दो लाइन मैंने ड्रॉ की है तो एक लाइन कपड़ा सीधा करने के लिए किया है और एक लाइन मैंने हाई हुक की पट्टी के लिए किया है। अब इसे एज it is draw कर लेंगे। तो मैं इसे वन टक्स पे बना रही हूँ तो मैंने आगे की और पीछे की लेंथ सेम रखी है। अगर आप प्रिंसेस कट पे बना रहे हैं तो नीचे से आधा इंच आप एक्स्ट्रा लीजिएगा। साइड से देखिए मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। ये देखिए बैक पार्ट को रखकर मैंने इसका कटिंग कर दिया है तो आपको इजी रहेगा इसे कट करने में। साइड में से वन इंच मैंने बढ़ा लिया है। बाद में जो भी एक्स्ट्रा पार्ट रहेगा इसे हम फिटिंग करते समय कट करेंगे। तो अगर आपको ब्लाउज़ में फिटिंग करना नहीं आता है तो आप लास्ट वाला पार्ट ज़रूर देखिएगा। आधा इंच मैंने कमर के यहाँ से कम कर दिया है। आधा इंच मैंने ऊपर करके कटिंग किया है, इससे हमारे ब्लाउज़ का फिटिंग अच्छा आता है कमर की तरफ से। और अब हमने आर्म होल के लिए मार्किंग कर देनी है फ्रंट पार्ट के लिए। फ्रंट का गहराई आप इस तरीके से दीजिएगा, जैसे कि ये बोट नेक ब्लाउज है तो पौना एक इंच आपको देना है। अगर आप डीप नेक पर बना रहे हैं तो आपको आधा इंच का गहराई यहाँ पर कट करना है। मेरा ये जो पैटर्न है वो बोट नेक का है, तो मैंने यहाँ पर इसे कट कर दिया है। अब हमें लेना है यहाँ पर गले का मेजरमेंट और नीचे टक्स के लिए मार्किंग करनी है। तो टक्स के लिए मैं आपको बता देती हूँ, चौंतीस साइज़ के लिए यहाँ पर तीन इंच लेंगे। बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो विड्थ में साढ़े तीन इंच लीजिएगा। मैंने तीन इंच पे मार्क किया है। ऊपर से टक्स पॉइंट मार्क करेंगे साढ़े नौ इंच पे। बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो दस इंच पे मार्क कीजिएगा। इस ब्लाउज़ की टोटल लेंथ मैंने साढ़े तेरह इंच ली है। जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है इसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लेंगे। टक्स में मैंने यहाँ पर दोनों तरफ पौना एक इंच पौना एक इंच मार्क किया है। Point seven five inch point seven five inch mark कर लेंगे। सेम देखिए टक्स की मार्किंग हमने दूसरी तरफ से भी कर लेनी है। अगर आप बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो टक्स आप दस इंच पे लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने मार्किंग अच्छे से कर दिया है। बैक यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट को बराबर से करके रखेंगे। आर्म होल का कटिंग भी मैंने कर लिया है। गले का मेजरमेंट लेना है। गले की विड्थ रखी है मैंने साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच पे नेक विड्थ का मार्किंग करेंगे। गले की लंबाई ली है छः इंच और नीचे से भी साढ़े तीन इंच पे मार्क किया है। इसमें बैक साइड का नेक मैं छोटा रख रही हूँ और फ्रंट का डीप नेक रखा है। तो यहाँ पर हल्के हाथों से हमें वी शेप देना है। ये देखिए हल्के हल्के हाथों से वी शेप देंगे और ये बोट नेक है तो इसमें नेक को हम ज़्यादा फैलाएंगे नहीं। सिंपल वी नेक यहाँ पर रखा है मैंने।
तो फ्रंट पार्ट का मार्किंग मेरा पूरा हो गया है। बैक पार्ट के लिए मार्किंग कर रही हूँ मैं यहाँ पर नेक विड्थ साढ़े तीन इंच, गले की लंबाई रखी है तीन इंच। यहाँ पर हम सिंपल बोट नेक का शेप दे देंगे। तो दोनों पार्ट की मार्किंग मेरी पूरी हो गई है। अब मैं कर रही हूँ इसका मेन कपड़े पर कटिंग। मेन कपड़े पर कट कर लेंगे इसे। तो देखिए दोनों पार्ट मेरे यहाँ पर कटिंग हो गए हैं। अगर आपको बैक साइड में डिज़ाइन चाहिए तो नीचे की तरफ आप डिज़ाइन भी ले सकते हैं और इसे बैक ओपन भी बना सकते हैं। स्लीव्स कटिंग करने के लिए आर्म होल नाप लेना है। मार्जिन वाला पार्ट छोड़ के आर्म होल मेरे मेजरमेंट में आ रहा है सात इंच। तो देखिए स्लीव्स के लिए मैंने कपड़ा निकाल लिया है और इसके बाद जो नीचे की तरफ फ्रिल बनेगी इस ब्लाउज़ के लिए उसका भी कपड़ा मैंने अलग से निकाल दिया है। तो स्लीव्स की लंबाई आप अपनी पसंद से लीजिएगा, बस आपको इसमें जितनी लेंथ तैयार रखनी है उससे चार इंच पाँच इंच कपड़ा यहाँ पर लंबाई में बढ़ा कर लेना है, क्योंकि इसके ऊपर मैं पफ बना रही हूँ। तो इस इस स्टाइल के डिज़ाइन के साथ पफ स्लीव्स इसमें बहुत ही अच्छा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए स्लीव्स की लंबाई मैंने रखी है दस इंच की और यहाँ पर आर्म होल लिए हैं सात इंच। नीचे से मैं जो फोल्ड करूँगी उसके लिए मैंने अलग से एक इंच लिया है। तीन इंच पे मैंने इसे डाउन रखा है। सिंपल इस तरीके से शेप दे दीजिए स्लीव्स का। यहाँ पर बॉटम का मेजरमेंट लेंगे, स्लीव्स का आधा लेना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। मार्जिन से मार्जिन और मेन फिटिंग की लाइन हमने ड्रॉ कर ली है। अब मैं यहाँ पर बढ़ा रही हूँ टोटल साढ़े चार इंच। आपके पास अगर पाँच इंच छः इंच कपड़ा बचता है तो आगे ऊपर और आप बढ़ा सकते हैं छः इंच तक। अब आपका जो स्लीव्स होता है उसका आधा आप यहाँ पर ले लीजिए और इस तरीके से बॉक्स जैसा शेप हमने दे देना है। अब आपको हल्के हाथों से देखिए इसे इस तरीके से मिला देना है। तो बहुत ही अच्छा एक पफ यहाँ पर क्रिएट होगा, पहनने पे इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा। हल्के हाथों से आपको शेप यहाँ पर प्रॉपर देना है, तभी प्लेट्स बराबर से बनेंगी। और गहराई आप इसमें फ्रंट पार्ट में जैसे हम देते हैं वो गहराई भी कट करनी है, तो आगे मैं आपको बताऊंगी उसे कैसे कट करना है। मैं स्लीव्स में अस्तर नहीं लगा रही हूँ, अगर आप अस्तर लगाना चाहें तो अस्तर भी अटैच कर सकते हैं। मैं इसे नीचे से फोल्ड करूँगी, तो फोल्ड करने के लिए नीचे मैंने अलग से एक इंच लिया है। सेंटर में कट करेंगे और जहाँ पर हमने मार्किंग किया था स्लीव्स को आधा करके वहाँ पर भी मैंने कट लगा दिया है। फ्रंट के लिए मैं आधा इंच अंदर की तरफ करते हुए इस तरीके से नीचे तक मार्क कर रही हूँ। मार्जिन के ऊपर तक हमने मार्किंग कर देनी है। अब इसे अच्छे से शेप देने के बाद हमने कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से कटिंग करेंगे, ज़्यादा कट हम नहीं करेंगे इसमें।
अब देखिए इसे आपको डबल फोल्ड कर लेना है और जो दूसरा वाला कट है उस कट से कट को मिलाते हुए, जैसे कि हमने गहराई दे दी है तो कट हमारा चला गया है। अब इसके ऊपर आप इसे रख लीजिए और यहाँ पर कट लगा दीजिए। पहले निशान लगाएंगे फिर इस पर कट लगा लेंगे तो हमें पता रहेगा कि यहाँ से ही हमें प्लेट्स बनानी है। स्लीव्स की कटिंग हो गई है, बचा हुआ जो कपड़ा मेरा है इसे हमने क्या करना है, अब यहाँ पर इसका जो फ्रिल बनाएंगे नीचे की तरफ उसे कट कर लेना है। तो इतना ही फैब्रिक मेरे पास बचा है और नीचे की तरफ अम्ब्रेला वाली फ्रिल भी बनती है, पर मैं इसमें सिंपल प्लेट वाली बना रही हूँ क्योंकि फैब्रिक नहीं है। अगर उस तरीके का हमें फ्रिल बनाना होता है अम्ब्रेला वाला तो हमें दो मीटर फैब्रिक यहाँ पर लेना है। तो मैं सिंपल आपको प्लेट्स वाली यहाँ पर जो फ्रिल है वो बताऊंगी। कपड़े को हमें दोनों तरफ से बराबर करके कट कर लेना है। अब मैं जो बचा हुआ फैब्रिक है इसे इस तरीके से कट कर रही हूँ। आपको लेंथ बता देती हूँ, इसकी आठ इंच लंबाई आ रही है। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा होता है तो आप और बढ़ाकर भी ले सकते हैं। दोनों पार्ट को बराबर करके चेक कर लेना है, कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे कट कर दिया है। तो कटिंग मेरी ब्लाउज़ की पूरी हो गई है, सभी पार्ट हमने कट कर लिए हैं। अब मैं कर रही हूँ इसका Stitching. तो बहुत ही इजी तरीके से और कम समय वाला Stitching मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ। बनारसी का फैब्रिक है, अगर आपका कपड़ा सॉफ्ट होता है तो आपको गला पट्टी लगाना है। अगर इस तरीके का ब्रॉकेट वाला या बनारसी वाला फैब्रिक होता है आपके पास तो आप इस तरीके से सिलाई लगाकर पलट सकते हैं। ऊपर पहले मैंने गले पर सिलाई लगाया है, फिर नीचे कमर पर सिलाई लगाया है और इसमें छोटे-छोटे कट लगा देने। अगर आप सिलाई लगाकर पलट रहे हैं तो सिलाई के पास तक कट ज़रूर से लगाएं। अब देखिए हमें क्या करना है, इसे पलट के सीधा कर लेना है। प्रेस करना चाहें तो प्रेस भी कर सकते हैं। प्रेस करने से गला अच्छे से बैठ जाता है या फिर सिलाई लगाकर बाद में भी कर सकते हैं। कपड़े को अच्छे से हाथ से बैठाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए यहाँ पर सिलाई लगाने से हमारा नीचे कमर में भी फिनिशिंग हो गया है और ऊपर नेक पर भी फिनिशिंग हो गया है। इसके बाद बाहर की तरफ से सिलाई लगा देंगे और यहाँ पर जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है इसे कट करके निकाल देंगे। ये देखिए यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमने कट कर लेना है। इसके बाद फ्रंट पार्ट रेडी करेंगे। अब मैं फ्रंट पार्ट बना रही हूँ। तो देखिए फ्रंट पार्ट के लिए हमने नेक को पहले कट कर देना है। इस तरीके का अगर आप पलटने वाला नेक बनाते हैं तो जब आप सिलाई करते हैं उसी समय आपको नेक को कट करना होता है, नहीं तो गला पहले से कट करके रखेंगे तो नेक फैल जाएगा। दोनों पार्ट को अलग-अलग कर दिया है कटिंग करके। इसके बाद हमने क्या करना है, देखिए यहाँ पर गले को सिलाई लगा देनी है।
सिलाई लगाएँगे तो मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए लगाइएगा और नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए लगाइएगा सिलाई। अब इसे भी हमने पलट लेना है। पलट के अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे यहाँ पर। फिनिशिंग की सिलाई हमने लगा लेनी है गले पर और नीचे कमर की तरफ। सिलाई लगाने से पहले आपको हाथों से अच्छे से पहले कपड़े को बाहर की तरफ निकालना है और फिर सिलाई लगानी है, नहीं तो अंदर की तरफ कपड़ा दबा रहता है। तो पहले हाथ से आप कपड़े को निकाल लें, उसके बाद ही सिलाई लगाएं। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक पार्ट तैयार कर लिया है। इसके बाद हम दूसरा वाला पार्ट भी इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। अब मैंने दूसरा वाला पार्ट लिया है, इसे भी हमने सिलाई लगाकर पलट लेना है। दूसरा वाला पार्ट भी मैंने तैयार कर लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। दोनों पार्ट मैंने तैयार कर लिए हैं। इसके बाद देखिए कम यहाँ पर जो प्लेट्स है हमारा वन टक्स है वो लगा लेंगे। तो मैंने आपको बता दिया था किस तरीके से यहाँ पर आपको मार्किंग करनी है। दोनों पार्ट पे वन टक्स की सिलाई हम लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए बराबर करके आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा, कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। आगे के दोनों पार्ट रेडी हो गए हैं। इसके बाद मैं हाई हुक की पट्टी लगा रही हूँ। तो हाई हुक की पट्टी आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ लगा सकते हैं, इस तरफ या दूसरी तरफ। तो ये मैं हाई की पट्टी लगा रही हूँ इस तरफ। नीचे से पट्टी को आपको बड़ा कर लेना है, नीचे से भी फोल्ड कर देना है और ऊपर से भी फोल्ड कर देना है, क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों तरफ फिनिशिंग हो चुका है ब्लाउज़ का, इसलिए पट्टी को आप बड़ा कर लीजिएगा। ये देखिए पट्टी को मैंने ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया है और ये भी अच्छे से अटैच हो गई है। इसके बाद मैं दूसरी तरफ लगा रही हूँ हुक की पट्टी। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए आपको हाई और हुक की पट्टी को अटैच करना है। अब अंदर की तरफ इसे फोल्ड कर देना है। दोनों तरफ से पट्टी को फोल्ड करेंगे।
ये देखिए, बराबर से हम यहाँ पर पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर मैं हुक की पट्टी पे कच्ची सिलाई लगा रही हूँ, इस पर मैं बाद में तुरपाई कर लूँगी सुविधा के से। दोनों पार्ट को बराबर करके चेक कर लेंगे। यहाँ पर इसे पिन के साथ अटैच कर लेते हैं। बराबर से रखते हुए पिन लगाकर हमने इसे अटैच कर देना है। तो देखिए फ्रंट पार्ट बन के तैयार हो गया है और अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ पफ स्लीव्स। तो पफ स्लीव्स के लिए हमने पहले यहाँ पर देखिए जो कट लगाया था, मैंने यहाँ पर क्रॉस का निशान भी लगा दिया है ताकि गहराई वाले पार्ट का आपको ध्यान रखे रख, रहेगा कि ये वाला पार्ट आपको फ्रंट में अटैच करना है। तो दोनों तरफ की जो स्लीव्स है, बॉटम नीचे से मैंने इसका फोल्ड कर लिया है। अब हमने यहाँ पर जो कट लगाया था वहाँ पर प्लेट्स बनानी है। प्लेट्स का जो मुंह है वो आपको नीचे की तरफ रखना है, इससे पफ जो है वो बहुत ही अच्छा क्रिएट होगा। तो देखिए ये जो आपको प्लेट्स लगानी है ये सेंटर तक लगानी है, ये देखिएगा। और प्लेट्स का जो मुंह है वो मैं मार्जिन वाली तरफ रख रही हूँ। अब इधर से आपको प्लेट्स लेना है तो इधर से भी प्लेट्स का जो मुंह है वो आपको मार्जिन वाली तरफ रखना है। तो पहले वाली जो प्लेट शुरू करी थी वो हमने सेंटर पर, सेंटर जो कट था वहाँ पर ख़त्म कर दी है। यहाँ से जो हमने प्लेट्स बनाना शुरू किया है इसे भी मैंने सेंटर तक लाकर ख़त्म कर दिया है। तो इससे जो पफ आया है वो बहुत ही अच्छा आया है और ज़्यादा भी आया है, आप देख सकते हैं। कहीं से भी अगर कोई पार्ट बड़ा छोटा हो रहा है तो वो आप छांट दीजिएगा। तो यहाँ पर स्लीव्स मेरी तैयार हो गई है। अब हमने क्या करना है, जो नीचे कमर में फ्रिल के लिए जो कपड़ा मैंने लिया था इसे मैं फोल्ड कर रही हूँ। तो कपड़े को पहले दो भाग में था उसे मैंने जोड़ लिया है। जोड़ने के बाद दोनों तरफ से इसे फोल्ड कर लेंगे। तो एक लंबी पट्टी मेरे पास आ गई है। इसके बाद हमने क्या करना है, इसकी फ्रिल बनानी है। तो पहले मैं इसे नीचे से जो इसका बॉटम है इसे फोल्ड कर लेती हूँ। आपको अगर पीको करना है या करवाना है तो आप पीको भी कर सकते हैं। मैं इसे सिंपल फोल्ड कर रही हूँ। तो नीचे का जो बॉटम का पार्ट है इसे हमने अच्छे से बारीक फोल्ड कर लेना है। ये देखिए फोल्ड करके तैयार कर लिया है। अब इसमें प्लेट्स बनाएंगे। तो प्लेट्स अगर आपका फैब्रिक सॉफ्ट होता है तो आप छोटी-छोटी प्लेट्स यहाँ पर ले सकते हैं। फैब्रिक अगर मोटा होता है जैसे कि मेरा है बनारसी वाला फैब्रिक, तो आप ऐसी बड़ी-बड़ी प्लेट्स ले सकते हैं। ये भी अच्छी लगेगी जब आप इस पर प्रेस कर लेंगे तो ये प्लेट्स एकदम बैठ जाएगी। अच्छे से इसे बैठाते हुए आप प्रेस कर सकते हैं। तो पूरी ही पट्टी के ऊपर हम ये फ्रिल बनाकर इसे पूरा कर लेंगे। तो मेरा कपड़ा यहाँ पर सलंग नहीं था, इसे मैंने दो भाग में कट करके जोड़ा है कपड़े को और लंबा किया है।
मैंने यहाँ पर टोटल लेंथ इसकी आठ इंच रखी है फ्रिल की। आप अगर बढ़ाकर या कम करके रखना चाहें तो उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो ये पैटर्न मेरा रेडी हो गया है। फ्रिल तैयार करने के बाद अब मैं यहाँ पर शोल्डर को ज्वाइन कर रही हूँ। तो आगे शोल्डर की तरफ से बराबर से रखते हुए हमने सिलाई लगा देनी है। सिलाई आप इस तरीके से यहाँ पर लगाइएगा। ये देखिए, आगे पीछे पक्का ज़रूर कर लें। और एक सिलाई मैं कॉर्नर पे भी लगाते जा रही हूँ क्योंकि ये बनारसी का फैब्रिक है, इसमें धागे बहुत ही निकलते हैं। अब हमने बैक साइड का मार्किंग करके यहाँ पर प्लेट्स बना लेनी है। आप पहले भी बना सकते हैं। प्लेट्स की लंबाई मैं इसमें ज़्यादा रख रही हूँ पाँच इंच की, क्योंकि बैक नेक बैक है। डीप नेक में हम छोटी प्लेट्स लेते हैं और बैक नेक अगर क्लोज है तो आप बड़ी प्लेट्स ले सकते हैं। अब हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है, तो एक्स्ट्रा फैब्रिक आप यहाँ पर इस तरीके से कट कर सकते हैं। पहले आप सेंटर से पिन लगा लें और इस तरीके से जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा निकल रहा है इसे छांट लें। छांटने से पहले आप एक बार नाप ज़रूर कर लें। दोनों तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने छांट लिया है। अब हमने स्लीव्स को अटैच करना है। स्लीव्स अटैच करने से पहले आप इसका सेंटर मार्क ज़रूर कर लें, कट लगा लें या चौक से मार्किंग कर लें। और ध्यान रखिएगा गहराई वाला पार्ट आपको फ्रंट में लगाना है, जिस पे कि हमने क्रॉस का निशान लगाया था। तो आधा इंच का मार्जिन लेते हुए स्लीव्स को सेंटर से अटैच करेंगे। आप हमेशा सेंटर से ही अटैच करें। अब दूसरी तरफ से भी सिलाई लगाएंगे स्लीव्स पर। अब एक सिलाई हमने स्लीव्स पर और लगानी है। स्लीव्स पे आप हमेशा डबल सिलाई लगाएं। और मैं एक किनारे से सिलाई और लगा रही हूँ, इससे हमारी सिलाई मजबूत भी होती है और धागे भी नहीं निकलते हैं। तो ऐसे ही अब मैं दूसरी तरफ की स्लीव्स को भी अटैच कर रही हूँ। दूसरी तरफ की स्लीव्स भी मैंने यहाँ पर अटैच कर दी है। अब हमने क्या करना है, सेंटर से पिन कर देना है इसे और चेस्ट टू वेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर ले लेना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने इसे थोड़ा लूज़ करके बनाया है। थर्टी फोर का नाप है तो मैंने थर्टी सिक्स साइज़ का यहाँ पर मेजरमेंट लिया है। दोनों तरफ से आधा आधा इंच की लूजिंग दी है। चेस्ट और वेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर ले लेंगे। आपका स्लीव्स का जो भी मेजरमेंट होता है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मार्किंग कर लें। तो देखिए फिटिंग का मार्किंग मैंने यहाँ पर कर लिया है स्केल से अच्छे से। अब हमने यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो स्लीव्स का जो जॉइंट है इसे इन दोनों जॉइंट को मिलाते हुए ही स्लीव्स की फिटिंग लगानी है और नीचे तक इस ब्लाउज़ को फिटिंग कर देना है। फ्रिल अटैच करने के पहले ही हम ब्लाउज़ को फिटिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर गुम तरीके से जो फिटिंग करते हैं वो नहीं किया है। आपको अगर वैसे करना है तो आप वैसे भी कर सकते हैं। मैंने इसे बिल्कुल सिंपल तरीके से फिटिंग कर दिया है और दूसरी तरफ से भी इस ब्लाउज़ का फिटिंग कर लेंगे।
अब देखिए यहाँ पर हम फ्रिल को अटैच करेंगे तो फ्रिल अटैच करने से पहले आप एक बार इसे रखकर यहाँ पर चेक कर लें कि आपकी जो फ्रिल है वो बराबर आ रही है या नहीं। उसके बाद ही आप इसे ब्लाउज़ पर अटैच करें। आप चाहें तो ब्लाउज़ को पहन के भी चेक कर सकते हैं कि आपको कमर में ये बराबर है या नहीं। उसके बाद ही आप इसे अटैच करें ब्लाउज़ के साथ। तो ये फैब्रिक में धागे बहुत ही निकल रहे हैं। इसमें अच्छी फिनिशिंग के लिए मैं फ्रिल को अटैच करने से पहले इस पर पट्टी लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्रॉस पट्टियाँ कट कर ली हैं और इसे जोड़ लिया है। लगाना किस तरीके से है देखिए। सिंपल जैसे हम गला पट्टी लगाते हैं, उसी तरीके से आपको इसे अटैच करना है। तो क्रॉस पट्टी कट कर ली है और इसे मैंने जोड़ भी लिया है। पट्टी को सिंपल हम यहाँ पर इस तरीके से रख लेंगे और सिलाई लगा देंगे पट्टी के ऊपर। आप चाहें तो इसे नीचे सिलाई लगाकर ऊपर की तरफ़ पलट भी, पलटी भी कर सकते हैं पट्टी को। तो पूरी ही फ्रिल पे इस तरीके से पट्टी को अटैच कर देना है। दोनों तरफ़ थोड़ा कपड़ा छोड़ देना है इसे फोल्ड करने के लिए। अब पट्टी को कर लेंगे फोल्ड और एक सिलाई हमने इस तरीके से यहाँ पर लगा देनी है पट्टी के ऊपर कॉर्नर की। इसके बाद पट्टी को अंदर की तरफ़ फोल्ड कर देना है। तो पट्टी को अंदर की तरफ़ फोल्ड कर लेंगे। एक सिंगल फोल्ड किया है, फिर इसे अंदर की तरफ़ डबल फोल्ड कर लेंगे। अब हमने पट्टी को कर देना है अंदर की तरफ़ फोल्ड। ये देखिए। तो देखिए ऊपर की तरफ़ अच्छी फिनिशिंग इस पे हो गई है फ्रिल के ऊपर। पट्टी को इस तरीके से मैंने अटैच कर दिया है जिससे कि धागे ना निकले। अब हमने क्या करना है, इस ब्लाउज़ के ऊपर देखिए मैंने ब्लाउज़ को सीधा कर लिया है और बहुत ही सुंदर लुक आ रहा है इसका। इसके बाद हमने क्या करना है, फ्रिल को नीचे की तरफ़ रख लेना है और इसे अटैच कर देना है। बराबर से यहाँ पर इसे रख लेंगे और सिलाई लगाते जाएँगे। टक्स को दबाते जाना है नीचे जो टक्स लगे हुए हैं और कपड़े के साथ और सिलाई लगाते जाना है इस तरीके से। ये देखिए दोनों तरफ़ कॉर्नर पे हमने इसे पक्का कर लेना है। तो देखिए अंदर से भी फिनिशिंग हो गई है और ऊपर से भी इसमें फिनिशिंग हो गई है। ब्लाउज बन के तैयार हो गया है। हाई हुक आपको यहीं तक ही करने हैं, कमर तक। नीचे की तरफ़ से ये हिस्सा खुला रहेगा इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये डिज़ाइनर ब्लाउज़ बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।